गुड मॉर्निंग बच्चे, आज हम आप लोग को धातु रूपावली पढ़ा रहे हैं। जो धातु रूप में क्या क्या है और धातु रूप कैसे बनाया जाता है, क्या उसका नियम है, क्या सूत्र है, उसी के विषय में हम लोग आज पढ़ेंगे। तो देखिए, सबसे पहले कह रहा है इसमें, इससे पहले हम लोग विभक्ति युक्त शब्द पढ़े थे, है ना, विभक्ति पढ़े थे, जैसे <clears throat> सु औ जस, है ना। और इसके बाद अब हम पढ़ेंगे तीतः अंति। कह रहा है पूर्व में, जैसा कि पूर्व में कहा जो जा चुका है कि विभक्ति युक्त शब्द पद कहलाते हैं। विभक्ति से जो युक्त रहेगा, विभक्ति जिसमें मिला रहेगा, वही शब्द पद कहलाते हैं। अब देखिए, जैसे रामस्य, रामस्य में तो विभक्ति लगा हुआ है तो वही शब्द पद कहलाते हैं, लेकिन जिसमें विभक्ति नहीं लगा हुआ है वह पद नहीं कहलाते हैं। पुनः सुप तिगंत पदम के अनुसार सुप विभक्ति और तिंग विभक्ति से युक्त पद दो प्रकार के होते हैं। संस्कृत व्याकरण के सभी सार्थक शब्दों पदों को तीन वर्गों में बांटा गया है। पहला है संज्ञा पद, दूसरा है क्रियापद और तीसरा है अव्यय पद। क्रियापद वे होते हैं जो किसी कर्ता के काम या कुछ करने को बताते हैं। खड़ा क्रियापद वे होते हैं। क्रियापद किसको कहेंगे? कर्ता के क्रिया, कर्ता के कार्य को जो बताता है। जैसे मोहन पढ़ता है तो मोहना हो गया क्रिया, है ना, तो मोहना हो गया क्रिया, वही क्रिया है। जैसे राम पुस्तक पठति, राम पुस्तक पढ़ता है, इस वाक्य में राम करता है, पुस्तकम कर्म है और पठति क्या है, क्रिया है। क्योंकि राम रूप कर्ता के कुछ करने पढ़ने को यही बताता है। किसी भी क्रियापद का निर्माण धातु और प्रत्यय के मिलने से बनता है। करा किसी भी क्रियापद का निर्माण कैसे बनता है? धातु और प्रत्यय के मिलने से बनता है। उदाहरण के लिए पठति में पठ मूल धातु है और ती क्या है, इसका प्रत्यय है, तीप प्रत्यय है। पठ में जब ती मिला दिए तो पठति बनता है। इन दोनों के मिलने से ही पठति रूप बनता है। अब कह रहा है, अब देखिए, जैसे पठ जोड़ सप जोड़ तिप, अब कैसे बन गया पठती, ये देखिए। तो पठ धातु तो वैसे ही है और सप में प जो है उसका लोप हो जाता है और सौ जोड़ अ जो है, तालव्य सौ जोड़ अ, उस सौ में सौ का लोप होकर के अ बच जाता है, तब पठती बनता है। अब अ कहाँ जुड़ा पठती में, तो प्लस से पहले आप देखते होंगे सप जो सूत्र है उस प्लस से पहले देखते होंगे जो पठ में हलंत लगा हुआ है। तो जब एक जगह शब्द मिलता है तो हलंत हट गया और पठती बन गया। अब है तिंग प्रत्यय। देखिए तिंग प्रत्यय क्या है, तिंग प्रत्यय आज हम लोग पढ़ेंगे। क्रिया पदों के निर्माण के क्रम में मूल धातुओं के साथ जुड़ने वाले ये तिप, तस, झी इत्यादि कुल 18 प्रत्यय होते हैं। कह रहा है मूल धातुओं में के साथ जो जुड़ते हैं, जैसे देखिए पठता बना है, पठती बना है, पठंती बना है, तो यही ये जो है सो उसमें जुड़ता है। जैसे पठंती, पठ जोड़ अंति बना पठंती। इनमें आरंभ में तिप प्रत्यय है और अंत में महिंग प्रत्यय है। इन 18 प्रत्ययों को एक साथ बताने वाले सूत्र के रूप में पहले प्रत्यय तिप का तिप ले लिया गया तथा अंतिम 18वें प्रत्यय महिंग का अंग और दोनों को मिलाकर तिंग प्रत्यय या प्रत्यय समूह का बोध कराया गया है। इनसे बने पदों को तिगंत कहते हैं। तिगंत का अर्थ होता है तिंग है जिसके अंत में। तिगंत का क्या अर्थ होता है? तिंग है जिसके अंत में। अर्थात संस्कृत के क्रियापद प्रकरण अध्याय को कहते हैं। संस्कृत के क्रियापद प्रकरण अध्याय को कहते हैं। तिगंत प्रकरण में इस बात पर विचार किया गया है कि मूल धातुओं में किन प्रत्ययों के लगने से कौन सा क्रियापद बना एवं उन क्रियापदों का पुरुष, वचन और काल की दृष्टि से क्या रूप और अर्थ होता है। अब है तिंग प्रत्यय से युक्त पद भी दो प्रकार के होते हैं, परस्मैपद और आत्मनेपद। अब है परस्मैपद। परस्मैपद क्या है या परस्मैपद किसको कहेंगे? कह रहा है जिस वाक्य में क्रिया का फल कर्म पर पड़ता है उसमें परस्मैपदी क्रियापद का प्रयोग होता है। कह रहा है जिस वाक्य में क्रिया का फल कर्म पर पड़ता है, क्रिया का फल कर्म पर पड़ता है उसे ही क्रियापद कहते हैं। जैसे राम पुस्तकम पठति, है ना, तो राम क्या पढ़ रहा है? पुस्तक, तो पुस्तकम हो गया परस्मय पद। आत्मनेपद देखिए, जिस वाक्य में क्रिया का फल कर्ता पर पड़ता है उसे आत्मनेपदी या क्रियापद कहते हैं। शब्दों का निर्माण देखिए, अब शब्द चाहे संज्ञा पद हो या क्रियापद, इनका निर्माण प्रकृति और प्रत्यय के मिलने से भी होता है। कह रहा है शब्द चाहे संज्ञा पद हो या क्रियापद, इसका निर्माण भी प्रकृति और प्रत्यय के मिलने से ही होता है। मूल धातु को प्रकृति कहते हैं। मूल धातु को क्या कहते हैं? प्रकृति कहते हैं। और इनके अंत में लगने वाले शब्दांश को प्रत्यय कहते हैं। धातुओं के साथ लगने वाले तिंग प्रत्यय जो संख्या में 18 है वह कह रहा है निम्नांकित है। अब परस्मय पद में देखिए, प्रथम पुरुष में तिप तस झी, मध्यम पुरुष में है शिप थस थ, उत्तम पुरुष में मिप वस मस। आत्मनेपद में देखिए, प्रथम पुरुष त आताम झ, मध्यम पुरुष थास आथाम ध्वम, उत्तम पुरुष इट वही महिंग। अब कह रहा है पुरुष, देखिए पुरुष व्यक्ति को कहते हैं। पुरुष किसको कहते हैं? व्यक्ति को कहते हैं। कोई बात जब किसी को कही जाते हैं तब उसके तीन पक्ष होते हैं। जैसे सुप्रत्यय जो संख्या में 21 है, संज्ञा पदों में जुड़ने से उनके कारक और वचन को बताने वाली रूपावली सामने आती है। विभक्तियों में बटे उनके इन रूपों में प्रत्येक विभक्ति को तीन वचन होते हैं। वैसे ही तिंग प्रत्यय भी पुरुष में बांटे जाते हैं और प्रत्येक पुरुष में तीन वचन होते हैं, है ना। अब देखिए, प्रथम है पुरुष में अन्य पुरुष पठति पठता पठंती। इसके बाद प्रथम अन्य पुरुष को ही क्या कहते हैं? प्रथम पुरुष। अब मध्यम पुरुष में है पठस पठता पठथ, उत्तम पुरुष में है पठामी पठावा पठामा। अब कर उपयुक्त रूपावली पुरुष और वचन दोनों को बता रही है। इन क्रियापदों को अपने कर्ता पदों के साथ प्रायोगिक इस प्रकार होंगे। अब ये जो नियम है वह कैसे लगेगा वही इसमें बता रहा है। जैसे वह पुस्तक पढ़ता है, इसका हम कैसे ट्रांसलेशन करेंगे, क्या नियम है इसका, कैसे हम जानेंगे कि वह पुस्तक पढ़ता है का सह पुस्तकम पठती ही होगा। इसके लिए तो नियम याद करेंगे ना। तो नियम हम पहले से जानते हैं कि वह का प्रयोग प्रथम पुरुष में ही होता है और वह का संस्कृत क्या होता है? सह।
दंत स आगे दो विसर्ग। पुस्तकम पठति, वह आता है प्रथम पुरुष में, इसलिए प्रथम पुरुष का ही सूत्र लगाएंगे ती। तो पठति, पठति मतलब पढ़ता है, पढ़ती है। पठ मतलब पढ़ना होता है, लेकिन जब यहाँ पर रहेगा पढ़ता है तब लगाएंगे पठति। अब है तौ पुस्तकम पठतः। तौ मतलब होता है वे दोनों, और तौ का प्रयोग किसमें होता है? तो प्रथम पुरुष के द्विवचन में। तो तौ पुस्तकम पठतः, द्विवचन में क्या होता है? प्रथम पुरुष के तह लगता है। अब है ते पुस्तकम पठति, पठंती। ते मतलब वे सब या वे लोग, प्रथम पुरुष के ही बहुवचन में आता है, इसलिए वे सब पुस्तक पढ़ते हैं, वे सब पुस्तक पढ़ते हैं, ते पुस्तकम पठंती। अब है तुम पुस्तक पढ़ते हो, कह त्वम पुस्तकम पठसी। कैसे लग गया त्वम पुस्तकम पठसी? तो त्वम का प्रयोग मध्यम पुरुष का एक वचन में होता है, है ना, और तुम के साथ जब पढ़ते हो लगा रहेगा तो क्या सूत्र है उसका? सी सूत्र लगता है। तो पठसी, त्वम पुस्तकम पठसी। अब उत्तम पुरुष के द्विवचन में क्या है? तुम दोनों पुस्तक पढ़ते हो। तुम दोनों का संस्कृत क्या होता है? युवाम पुस्तकम पठथः, युवाम पुस्तकम पठथः। अब है तुम सब पुस्तक पढ़ते हो, यूयम पुस्तकम पठत, उत्तम पुरुष का बहुवचन, तुम लोग या तुम सब पुस्तक पढ़ते हो। अब है मैं पुस्तक पढ़ता हूँ, अहम पुस्तकम पठामि। मैं का प्रयोग किसमें होता है? तो उत्तम पुरुष एक वचन, और मैं का संस्कृत अहम होता है, और उत्तम पुरुष के एक वचन में क्या सूत्र लगता है? आमी। तो अहम पुस्तकम पठामि। अब है हम दोनों पुस्तक पढ़ते हैं, तो आवाम पुस्तकम पठावह, आवाम पुस्तकम पठावह, हम दोनों पुस्तक पढ़ते हैं। अब है वयम पुस्तकम पठामः, हम लोग पुस्तक पढ़ते हैं। ये बहुवचन उत्तम पुरुष के बहुवचन में आता है, हम लोग पुस्तक पढ़ते हैं। अब ऐसे ही ट्रांसलेशन बनाएंगे हम। एक क्या करेंगे तो चार्ट बना लेंगे, उसमें लिख लेंगे पहले ऊपर में एक वचन, द्विवचन, बहुवचन, फिर एक साइड लिख लेंगे साइड प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष, उत्तम पुरुष, और इसके बाद लिखेंगे प्रथम पुरुष के आगे में एक वचन में ती, द्विवचन में तह और उत्तम और बहुवचन में अंति। ऐसे ही करके मध्यम पुरुष उत्तम पुरुष में भी लिखेंगे सी, थ, थ, उत्तम पुरुष में आमी, आवह, आम। इसके बाद क्या करेंगे, तो प्रथम पुरुष के जहाँ पर ती लिखे हैं वहीं पर लिख देंगे सह, और द्विवचन में लिखेंगे प्रथम पुरुष के द्विवचन में तौ और बहुवचन में ते। ऐसे ही मध्यम पुरुष में लिखेंगे एक वचन में त्वम, द्विवचन में युवाम और उत्तम पुरुष में और बहुवचन में यूयम। इसके बाद उत्तम पुरुष के एक वचन में अहम, द्विवचन में आवाम और बहुवचन में वयम। ऐसे ही करके अहम के बगल में आमी लिख देंगे, आवाम के बगल में आवह लिख देंगे और वयम के बगल में आमह लिख देंगे। इससे क्या होगा, तो याद करने में भी सुविधा होगी और ट्रांसलेशन बनाने में भी सुविधा होगी। तो एक बार फिर हम लोग अब परस्मैपद और आत्मनेपद और उभय पद धातुएं ये पढ़ते हैं। करा संस्कृत के धातु पदों में लगने वाले उपयुक्त 18 तिंग प्रत्ययों में प्रथम 9 प्रत्यय परस्मैपद के हैं और बाद के 9 प्रत्यय आत्मनेपद के। प्रथम है परस्मैपद और बाद में जो बच गया वो आत्मनेपद। अब संस्कृत में धातु पदों के 3 वर्ग हैं। कौन कौन है? तो परस्मैपदी धातु, आत्मनेपदी धातु, उभयपदी धातु। परस्मैपदी धातु क्या है? करा जिन धातुओं में तिप, तस, झी, शिप, थस, थह, मिप, वस और मस आदि 9 प्रत्यय लगते हैं उन्हें परस्मैपदी धातु कहते हैं। अब है आत्मनेपदी धातु। जिन धातुओं में ती, आताम, छह, थास, आथाम, ध्वम, इट, वही और महिंग आदि 9 प्रत्यय लगते हैं उन्हें क्या कहते हैं? आत्मनेपदी धातु कहते हैं। अब उभयपदी धातु क्या है? उभय का अर्थ होता है दोनों, अर्थात जिन धातुओं में परस्मैपद और आत्मनेपद दोनों के प्रत्यय लगते हैं, अर्थात उपयुक्त सभी 18 प्रत्यय लगते हैं उन्हें उभयपदी धातु कहते हैं। कुछ ऐसे धातु भी हैं जिनमें परस्मैपदी और आत्मनेपदी दोनों धातु लगते हैं। इसको भी हम आगे पढ़ेंगे। अभी तत्काल इतना ही है। आप लोग इसको अच्छा से देख लेंगे, एक बार रीडिंग कर लेंगे, अच्छा से पढ़ लेंगे, अच्छा से पढ़ लेंगे, क्योंकि धातु है, है ना। भुआदय धातु, अरे भू आदि को हम क्या कहते हैं? धातु कहते हैं। इसलिए धातु परस्मैपदी से थोड़ा ज़्यादा कठिन होता है। तो याद करने में के लिए आप लोग क्या करेंगे, इसका सूत्र पहले याद कर लेंगे। ठीक है, आगे क्लास में देखेंगे फिर।